तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि आप सभी को पता होगा, जून 2024 सेशन का एग्जाम 7 जून से स्टार्ट होने वाले हैं और देखा जाए तो आपके पास एग्जाम की तैयारी करने के लिए मात्र एक महीना छः सात दिनों का समय बचा हुआ है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि एग्जाम की तैयारी आप कैसे कर सकते हैं जिससे कि आपको एग्जाम में अच्छे नंबर मिले और आप एग्जाम को आसानी से पास कर सके। तो डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। अगर आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको Syllabus पता होना चाहिए। तो आप अपना Syllabus कैसे निकाल सकते हैं, उसके लिए आप जो आपका प्रोग्राम गाइड है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आपको जो किताबें दिया गया है, स्टडी मटेरियल दिया गया है, उसमें देखेंगे तो आपका जो भी सब्जेक्ट है उसका पूरा Syllabus आपको पता चल जाता है कि आपको कितने चैप्टर पढ़ने होंगे, आपका जो सब्जेक्ट है उसमें कितने चैप्टर दिए गए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर आपके पास किताबें नहीं है तो आप IGNOU के वेबसाइट ई ज्ञान कोष से जो किताबें हैं उसको पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये कर रखा है। तो सबसे पहले आपको Syllabus पता होना चाहिए। और अब बात करते हैं कि जब आपको Syllabus का पता चल जाता है तो इसमें आप देखेंगे तो आपके पास एग्जाम की तैयारी करने के लिए कम समय बचा हुआ है और देखेंगे तो आपको चैप्टर बहुत सारे दिए जाते हैं और कम समय में सभी चैप्टर को अच्छे से पढ़ना, पूरे चैप्टर को रेडी करना काफी ज्यादा मुश्किल काम है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं कि ये जो चैप्टर है इसको आप कम कर सकते हैं, जो सिर्फ Important Chapter है उसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, उनको आप पूरे अच्छे से रेडी करके एग्जाम देने के लिए जा सकते हैं। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसमें से Important Chapter कौन से हैं, तो वो कैसे आप पता करेंगे उसको आप अच्छे से समझ लीजिए। तो उसके लिए आपको क्या करना है, लास्ट फाइव ईयर का या फिर कम से कम लास्ट थ्री ईयर का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है वो आपको डाउनलोड करना होगा। उसके लिए आप इस वाले पेज पर आ सकते हैं, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद आपको अभी तक IGNOU ने जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर अपडेट कर रखे हैं उनका लिंक मैंने यहाँ पर दे रखा है, यहाँ से आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने का प्रोसीजर बहुत सिंपल है, बस जिस भी एग्जाम का आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक न्यू पेज ओपन होगा, फिर प्रोग्राम कोड, सब्जेक्ट कोड वगैरह देख लीजिए, क्लिक करेंगे, फिर से आप क्लिक करेंगे और जो आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है वो आपका डाउनलोड होकर के आ जाएगा। साथ ही में जो आपका B A G, B com G, B S C G programme है और बी ए के जितने भी ऑनर्स के प्रोग्राम है उनका भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर 2020 का, 21 का, 22 का और 2023 का यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो उनको आप यहाँ क्लिक here का जो ऑप्शन दिया गया है इन पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो इस तरीके से आ जाएगा, यहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर जब आप यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं तो इस तरीके से ये ओपन होगा। तो अगर आप लास्ट फाइव ईयर का या फिर लास्ट थ्री ईयर का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते हैं तो इसमें आपको ये देखना है कि जो एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं वो कौन से चैप्टर से पूछे गए हैं। जो आपका स्टडी मटेरियल है इसमें आप देखेंगे तो आपको यहीं पर देखने के बाद पता चल जाएगा कि ये जो प्रश्न पूछा गया है वो कौन से चैप्टर में से पूछा गया है। तो यहाँ पर आप अच्छे से क्वेश्चन को देखिए, लास्ट थ्री ईयर का या फिर फाइव ईयर का, और उनको आप अलग से नोट कर लीजिए कि वो जो है कौन से चैप्टर में से सवाल पूछे गए हैं। तो इस तरीके से क्या रहेगा कि अलग से आप इनको नोट करेंगे तो ऐसे में जो आपका Important Chapter है वो अलग से आपका नोट हो जाएगा और सिर्फ ऐसे में आपको Important Chapter ही पढ़ने होंगे। जैसे कि अगर आप इस तरीके से करते हैं तो जैसे कि आपका यहाँ पर सत्रह चैप्टर है, तो अगर आप Important Chapter को अलग से नोट करते हैं तो देखेंगे तो इसमें आपका दस चैप्टर होगा या फिर बारह चैप्टर होगा। इतने को आप आसानी से पूरा अच्छे से पढ़ के जा सकते हैं और एग्जाम दे सकते हैं। अब देखिए आपको पढ़ना कैसे है वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट जितने भी चैप्टर रहते हैं उनको आप अलग से नोट कर लेते हैं और उसके बाद मान लीजिए कि कोई भी चैप्टर दिया गया है, एग्जाम्पल के लिए जैसे कि यही चैप्टर है तो इसमें जितना भी कुछ दिया गया है, एक एक जितने भी टॉपिक दिए गए हैं उनको आप अच्छे से पढ़िए। और अगर पढ़ने के बाद मान लीजिए कि आप पढ़ते हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है तो जो भी टॉपिक यहाँ पर दिया गया है उसको आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, उसका आप वीडियो देख सकते हैं। टॉप टेन में जो वीडियोस आता है उनको आप देख सकते हैं। तो फिर ऐसे में क्या रहेगा कि जो आपको यहाँ पर समझ में नहीं आता है वीडियो को देखने के बाद वो आपको समझ में आ जाएगा और वीडियो को देखने के बाद फिर से आप इसको पढ़िए तो फिर आपको और अच्छे से पता चल जाएगा, एक तरीके से आपका ये पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फिर इस टॉपिक में से जो भी पूछा जाता है उसको आप आसानी से जो उसका आंसर है वो आप दे सकते हैं। तो जितने भी आप Important Chapter को नोट करते हैं उनको आप अच्छे से पढ़ के जाइए, अच्छे से क्लियर करके जाइए। या फिर इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो भी टॉपिक दिया गया है, अगर ये टॉपिक का यहाँ पर जो भी लिखा गया है ये आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप उसको गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं, तो वहां पर आपको आसान से शब्दों में लिखा हुआ मिल जाएगा, तो उनको भी आप पढ़ सकते हैं। और इन सब चीजों को पढ़ने के बाद आपको क्या करना है कि ये जो आपने लास्ट फाइव ईयर का या फिर लास्ट थ्री ईयर का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड किया है, इनको आपको सॉल्व करके भी देखना होगा। जो भी सवाल पूछे गए हैं इसका आप आंसर लिखिए किसी भी नोटबुक में। तो ऐसे में ये रहेगा कि जो लिखने का तरीका है वो भी आपको अच्छे से पता चल जाएगा, क्योंकि अगर आप सिर्फ वीडियो को देख करके जाएंगे, लेक्चर वीडियोस को देख करके जाएंगे, तो ऐसे में ये रहेगा कि जो आंसर है वो तो आपको पता रहेगा, लेकिन जो लिखने का तरीका रहता है वो आपको पता नहीं चलेगा। तो जो लिखने का तरीका रहता है वो आप किताबों को पढ़ेंगे और खुद से एक बार लिख करके देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तो ही आपको लिखने का जो सही तरीका है वो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से कौन से शब्द का कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। तो आपको सिर्फ पढ़ना ही नहीं है, चैप्टर को पढ़ना है, लेक्चर वीडियोस भी देखना है और साथ ही में आपको लिख कर भी देखना है। और अब बात करते हैं कि जब आपका सब कुछ क्लियर हो जाता है, जब आप एग्जाम देने के लिए जाते हैं तो वहां पर भी जब आप आंसर को लिखना शुरू करेंगे तो आंसर लिखने से पहले और आंसर लिखते वक्त आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा जिससे कि आपको एग्जाम में अच्छे नंबर मिले। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने डिटेल में बता रखा है कि जब आप IGNOU का एग्जाम लिखते हैं यानी कि आंसर लिखते हैं तो उस समय आपको क्या क्या गलती नहीं करना है और जो भी गलती आप करते हैं उनसे आप कैसे बच सकते हैं। तो उसके लिए आप ये वीडियो देख लेना, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। तो ये जो तरीका मैंने आपको बताया है, अगर आप इस तरीके से भी पढ़ाई करते हैं तो आप IGNOU का जो एग्जाम है इसको आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं। बाकी एग्जाम से रिलेटेड और भी वीडियोस मैं अपलोड करने वाला हूं, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रख लीजिए, ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो डालूं आपको तुरंत से नोटिफिकेशन मिल जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।